साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। आज की साखी का विषय है दान का भाव। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, बहुत पुरानी बात है। एक शिव मंदिर के पुजारी जी को भोलेनाथ ने सपने में दर्शन दिए और भगवान ने कहा, कल सुबह नगर के सभी भक्तों को, विद्वानों को, दान पुण्य करने वालों को और साधु महात्माओं को मंदिर में जमा करो। पुजारी ने शहर में मुनादी करवा दी कि महादेव का ऐसा आदेश है। शहर के सारे गणमान्य लोग अगली सुबह मंदिर में पहुंच गए। मंदिर में पूजा अर्चना हुई और पुजारी जी ने स्वप्न बताया। तभी मंदिर में एक तेज प्रकाश हुआ। लोगों की आंखें चौंधिया गई। जब प्रकाश कम हुआ तो लोगों ने देखा शिवलिंग के पास एक रतन जड़ित सोने का पात्र पड़ा है। उसके रत्नों में दिव्य प्रकाश की चमक थी और उस पात्र पर लिखा था कि सबसे बड़े दयालु और पुण्यात्मा के लिए ये उपहार है। पुजारी जी ने वो पात्र सबको दिखाया। पुजारी जी बोले, प्रत्येक सोमवार को यहाँ विद्वानों की सभा होगी। जो स्वयं को सबसे बड़ा धर्मात्मा सिद्ध करेगा, ये स्वर्ण पात्र भी उसी का होगा। अब ये समाचार चारों ओर फैल गया। दूर दूर से तपस्वी, त्यागी, व्रती, दान पुण्य करने वाले लोग मंदिर में आने लगे। एक तपस्वी ने कई महीने तक लगातार व्रत किया था। वो भी उस स्वर्ण पात्र को लेने आए। जब स्वर्ण पात्र उन्हें दिया गया तो उनके हाथों में जाते ही वो पात्र मिट्टी का बन गया। उस पात्र की दिव्य ज्योति नष्ट हो गई। लज्जित होकर उस तपस्वी ने वो स्वर्ण पात्र लौटा दिया। पुजारी के हाथों में जाते ही वो पात्र फिर से सोने का हो गया और उसके रतन चमकने लगे। एक धर्मात्मा ने बहुत से विद्यालय बनवाए थे, कई सेवाश्रम वो चलाते थे। दान करते करते उन्होंने काफी धन खर्च कर दिया था। वो बहुत सी संस्थाओं को दान भी देते थे। उनका अखबारों में नाम छपता था। वो भी स्वर्ण पात्र लेने आए, किंतु उनके हाथों में जाते भी वो पात्र मिट्टी का बन गया। पुजारी जी ने उस धर्मात्मा से कहा, ऐसा जान पड़ता है कि आप पद, मान या यश के लोभ से दान करते हैं। नाम की इच्छा से होने वाला दान सच्चा दान नहीं होता। इस प्रकार से मंदिर में बहुत से लोग आए, किंतु कोई भी वो स्वर्ण पात्र नहीं पा सका। सबके हाथों में जाते ही वो पात्र मिट्टी का बन जाता था। अब कई महीने बीत गए। बहुत से लोग स्वर्ण पात्र पाने के लोभ से भगवान के मंदिर के आसपास ही ज्यादा से ज्यादा दान पुण्य करने लगे। लालच की मिट्टी पड़ गई थी और मूर्खतावश ये लोग सोचने लगे थे कि शायद मंदिर के पास का दान भगवान की नजरों में आ जाए, लेकिन स्वर्ण पात्र उन्हें भी नहीं मिला।
अब एक दिन एक बूढ़ा किसान भोलेनाथ के दर्शन को आया। उस किसान को पात्र की बात पता भी नहीं थी। वो गरीब देहाती किसान, उसके कपड़े भी मैले और फटे हुए थे। उसके पास कपड़े में बंधा हुआ थोड़ा सा सत्तू और एक फटा कंबल था। लोग मंदिर के पास गरीबों को कपड़े और पूरी मिठाई बांट रहे थे, किंतु एक कोढ़ी मंदिर से दूर पड़ा कराह रहा था। उस कोढ़ी से उठा भी नहीं जा रहा था। उसके सारे शरीर में घाव थे, कोढ़ी भूखा था और कोई उसकी ओर देख भी नहीं रहा था। किसान को उस कोढ़ी पर दया आ गई। किसान ने अपना सत्तू उसे खाने के लिए दे दिया और अपना कंबल किसान ने कोढ़ी को ओढ़ा दिया। इसके बाद वो मंदिर में दर्शन करने आया। मंदिर के पुजारी ने अब तक ये नियम बना लिया था कि सोमवार को जितने भी दर्शन करने के लिए लोग आते थे, सबके हाथों में वो एक बार स्वर्ण पात्र जरूर रखते थे। किसान जब दर्शन करके निकला तो किसान के हाथों में भी पुजारी ने स्वर्ण पात्र रख दिया। किसान के हाथ लगते ही उस स्वर्ण पात्र में जड़े हुए रतन पहले से भी ज्यादा प्रकाश के साथ चमकने लगे। लोग कहने लगे, ये तो कमाल हो गया। सब उस बूढ़े किसान की प्रशंसा करने लगे। पुजारी जी ने कहा, जो निर्लोभ है, जो दीनों पर दया करता है, जो बिना किसी स्वार्थ के दान करता है और जो दीन दुखियों की सेवा करता है, वही सबसे बड़ा पुण्यात्मा है। पुजारी जी ने किसान को कहा कि तुमने अपने सामर्थ्य से ज्यादा दान किया है, इसीलिए भगवान शिव के इस उपहार के तुम अधिकारी हो। साध संगत जी, दान का रहस्य तो निस्वार्थ दान में है। कभी भी दान करते हुए ये ना सोचें कि मुझे इस दान से क्या लाभ मिलेगा। दान करते समय आप अपने आप को परमात्मा का सेवक समझें। हम अक्सर ये सोचते हैं कि यदि हम भी बहुत ज़्यादा धन संपत्ति वाले होते तो हम इतना दान करते, हम ये पुण्य काम करते। लेकिन दानशीलता के भाव का संपत्ति से कोई लेना देना नहीं होता। साध संगत जी, अगर आपके मन में दान का भाव है तो आप अपनी सूखी रोटी में से एक टुकड़ा अगर ज़रूरतमंद को दे देंगे तब भी आपको बहुत पुण्य मिलेगा। वहीं पर इस दुनिया में बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो करोड़पति होते हुए भी गरीब लोगों का हक डकारते हुए सोचते नहीं। अब अगर कोई ऐसे ही कर्म करेगा तो सोचिए उसकी अगले जन्म में क्या गति होगी। इसीलिए अच्छे कर्म कीजिए और निस्वार्थ दान कीजिए। और साध संगत जी, दान करते हुए भी हमें सोच समझ कर दान करना चाहिए। अगर हमारा किया हुआ दान किसी गलत काम में लग गया तो उसका फल भी हमें ही भोगना पड़ेगा। एक बार की बात है कि एक भिखारी कबीर जी के पास आया और कबीर जी से कुछ खाने के लिए मांगने लगा। भिखारी बड़े दिन से भूखा था। कबीर जी उस समय कपड़े बुन रहे थे। कबीर जी ने भिखारी से कह दिया, मेरे पास इस समय खाने के लिए कुछ भी नहीं है, ना मेरे पास पैसे हैं। फिर कबीर जी ने उस भिखारी को धागे का एक गोला देते हुए कहा, इस समय तो मेरे पास यही है, तुम इसे बेचकर कुछ खा लेना।
वो भिखारी चला गया। रास्ते में एक तालाब आया। तालाब में बहुत मछलियां थी। भिखारी ने उस धागे का जाल बनाकर मछलियों को पकड़ने के लिए उस तालाब में फेंक दिया। क्योंकि वो धागा संत कबीर जी का था, इसीलिए उस जाल में काफ़ी मछलियां आ गई। वो भिखारी सारा दिन मछलियां पकड़ता रहा। शाम को उसने सारी पकड़ी हुई मछलियां बेच दी। अब वो भिखारी रोज ही ऐसा करने लगा। उसने धीरे धीरे कई जाल बना लिए और कुछ ही सालों में वो बहुत अमीर आदमी बन गया। एक दिन उसी आदमी ने सोचा कि क्यों ना उस संत के दर्शन किए जाएं जिन्होंने मुझे वो गोला दिया था। वो अमीर व्यक्ति कबीर जी के पास सोना चांदी और कई अच्छे कपड़े लेकर गया। अब कबीर जी ने तो उसे पहचाना ही नहीं, पर जब उस भिखारी ने कबीर जी को सारी बात बताई तो उसकी बताई गई बात को सुनकर कबीर जी बहुत पछताए। कबीर जी ने उस व्यक्ति को कहा कि तुमने जितनी भी मछलियों को मारा है उन सभी का आधा पाप मुझे लगेगा, क्योंकि अगर मैं तुम्हें वो धागा नहीं देता तो तुम कभी मछलियां पकड़ते ही नहीं। कबीर जी ने उस व्यक्ति का कोई भी सामान नहीं रखा, उसका सारा सामान लौटा दिया और उसे आगे से अच्छा काम करने का उपदेश दिया। इसीलिए साध संगत जी, हमें भी जब भी दान करना हो हमें सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि अगर हमारा किया हुआ दान किसी गलत काम में लग गया या किसी गलत व्यक्ति के हाथों में चला गया तो उसका फल हमें भी भोगना पड़ेगा। इसीलिए दान करना है तो निस्वार्थ दान कीजिए और सुपात्र को ही दान कीजिए। अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.